एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. Gujarat model का सच आप सामने आ रहा है। गुजरात में जो घट रहा है वो किसी को छुपा नहीं है, लेकिन ये बात कोई भी गोदी मीडिया नहीं दिखा रहा है। गुजरात का मोरबी ब्रिज का डेथ आज ओपन हो गया है। भारत में भारत का जितना भी गोदी मीडिया छुपाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, वो छुपा नहीं पा रहे हैं। सोशल मीडिया में ये वायरल हो रहा है। गुजरात का मोरबी ब्रिज का जो हादसा हुआ है, वो हादसा के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? जो रिवर में मोरबी ब्रिज कैसे हादसा हुआ, उसके लिए सुरक्षा व्यवस्था क्या था, क्या वहां सीसीटीवी कैमरा था, या उनको जो कंपनी उन्हें चला रहा था उनके के लिए वो सुरक्षा व्यवस्था क्या किए थे, ये सब जानना बहुत जरूरी है। साथियों, मोरबी ब्रिज हादसे के लिए एफआईआर लॉन्च हो गया है। सीआरपीसी 154 के तहत एफआईआर हो गया है, लेकिन उस एफआईआर में किसी का नाम नहीं है। एफआईआर हुआ, लेकिन एफआईआर में किसी का नाम नहीं है। जो कंपनी मोर, मोरबी ब्रिज को मेंटेनेंस करने के लिए सरकारी खजाने से टू करोड़ रुपया लेके उनका मेंटेनेंस कर रहा था, वो कंपनी का नाम ही नहीं है। वो कंपनी को लायबल ही क्या नहीं गया। ये गुजरात मॉडल है। जो एफआईआर हुआ है 154 सीआरपीसी के तहत, उस एफआईआर में आईपीसी 304, आईपीसी 308, आईपीसी 104 लगाया गया है। नो हत्या, लेकिन हत्याकांड हुआ है। एफआईआर ये बताता है नो हत्या, लेकिन हत्याकांड हुआ है। कौन हत्या किया गया, क्या है, इसके बारे में हमारा एफआईआर में किसी को जानकारी नहीं है। इन्वेस्टिगेशन टीम अभी तक कुछ भी एविडेंस जुटा नहीं पाया है। इस घटना में 25 चाइल्ड स्पॉट डेथ हो गए हैं, 57 वुमेन का डेथ हुआ है, कुल मिलाकर 190 डेथ और 60 लोग घायल है।
यहां दोषी कौन है, किसका खिलाफ कार्रवाई होगा। ये गुजरात मॉडल है भाई, क्योंकि गुजरात मॉडल का गवर्नमेंट हर कुछ कंट्रोल करने के लिए तैयार रहता है। आइए हम जानते हैं ये पुल कब बना था। ये पुल 143 ईयर का फूल पुल है। ये ब्रिटिश कंपनी का टाइम में जो ब्रिटिश सरकार शासन चला रहे थे तब ये पुल बना था। और इस पुल 1879 20 फरवरी में लॉर्ड रिचर्ड टेम्पल का द्वारा इनागुरेट हुआ था। ये पुल क्यों बनाया था ब्रिटिश सरकार? किंग परजीवी शोभांगिनी ठाकुर को दरबार या उनका महल को कनेक्ट करने के लिए 1879 20 फरवरी में लॉर्ड रिचर्ड टेम्पल इनको इनागुरेट किया, क्योंकि वहां उन्हें टैक्स वसूल करना था। इसीलिए ये पुल को ब्रिटिश सरकार उस वक्त बनाए थे, क्योंकि ब्रिटिश एक कंपनी था, वो बिजनेस के तहत से अपना बिजनेस चला रहा था। ये पुल 233 मीटर लॉन्ग है, 4 फीट हाफ इंच चौड़ा है। तो 6 महीने पहले से ही इस पुल का जर्जर अवस्था को देखकर बंद कर दिया गया था, क्योंकि 143 ईयर पुल है, ये यहाँ दुर्घटना होने की संभावना ज्यादा है, इसीलिए उस पुल को 6 महीने पहले बंद कर दिया गया। वहां जाने आने के लिए किसी को अनुमति नहीं था। लेकिन अचानक हमारा सरकार यानी गुजरात का सरकार वो पोल को मेंटेनेंस करने के लिए एक कंपनी को टेंडर में दे देती है, यानी ओरबा ग्रुप को ये इनका मेंटेनेंस के लिए जिम्मेदारी मिलता है। मार्च 2022 से मार्च 2037 तक 15 ईयर के लिए ओरबा ग्रुप को ये पोल का मेंटेनेंस का रखरखाव का दायित्व दिया गया है। इसीलिए ये कंपनी 2 करोड़ रुपए सरकारी खजाना से लिया है। यानी पंद्रह साल के लिए ओरबा ग्रुप, ये ओरगा, ओरबा ग्रुप कौन है? ये ओरबा ग्रुप है अजंता घड़ी बनाने वाला एक कंपनी। वो कंपनी को सिविल इंजीनियरिंग के बारे में कोई जानकारी नहीं है। वो कंपनी कितना ब्रिज बनाया है उसका डाटा हम लोग को जानना बहुत जरूरी है। गुजरात में सिंगल विंडो सिस्टम है, यानी जो भी फैसला वहां सीएमओ से होता है। इसलिए इस कंपनी को एक काम पंद्रह साल के लिए मिला। जो भी टू करोड़ रुपी ओरबा ग्रुप ने लिया है वो पैसा कहाँ खर्चा किया है? वो पर पैसा पुल का फ्लोर चमकाने के लिए यूज किया गया है, लेकिन इनका प्रोटेक्शन, उनका वाल, उनका आ, जो चेन दिया गया था, जो आयरन पोल दिया गया था, उनका सुरक्षा के लिए नहीं, सिर्फ ही सिर्फ कलर किया गया है और फ्लोर को चमकाया गया है। टू करोड़ रुपए बेकार में गया है और उनको खोला गया लोगों के लिए। और एक व्यक्ति के लिए पैसा का टिकट सत्रह रुपये था। पैसा कमाने के लिए ओरवा ग्रुप ने अनगिनत लोगों को ब्रिज का ऊपर छोड़ दिए, क्योंकि कंपनी को पैसा चाहिए, लोग का जीवन बचे या ना बचे उसमें कोई कोई व्यवस्था नहीं है। ये जो पोल है जर्जर अवस्था का पोल है और इनको सुरक्षा करना जरूरी था, लेकिन सुरक्षा नहीं करके इनको चमकाया गया। लोग सोचने लगे ब्रिज मजबूत है और हर कोई वहां देखने के लिए गया। एक इंसान के लिए सत्रह रुपये टिकट, पैसा का लालच में ओरबा ग्रुप ने ज्यादा लोगों को अंदर आने जाने की अनुमति दे दिया। चार सौ से ज्यादा लोग उनका ऊपर गुजरने लगे तो ये पुल भड़बड़ा कर गिर गया। गिरते ही मौके पर 25 25 चाइल्ड डेथ हो गए, 57 वुमेन डेथ हो गए, कुल मिलाकर 190 लोग डेथ है और 60 लोग घायल हो गए हैं। पैसा का लालच कैसे लोगों का जिंदगी को बर्बाद कर देता है। मोदी जी उस वक्त सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का स्टैचू पर थे। गुजरात का तमाम व्यवस्था यानी टोटल एग्जीक्यूटिव और पुलिस विभाग मोदी जी का सुरक्षा के लिए पीछे लग गए थे। यहां हादसा हो जाता है, 190 लोग मर जाते हैं, मोदी जी को भनक नहीं लगता। ये सोचने की बात है, कितने घंटे तक, कितने घंटे के बाद मोदी जी इसके लिए दुख प्रकाश किए। क्या मोदी जी तुरंत उस जगह पर गए? गुजरात में होते हुए भी नहीं गए हैं। गुजरात का सीएम मोदी जी का सेवा के लिए पीछे लगे हुए थे। 190 लोग मर, मर जाने से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बात कोई भी गोदी मीडिया नहीं दिखाएगा। ये Democracy है। Democracy में सरकार का रिस्पॉन्सिबिलिटी है जान और माल लोगों का सुरक्षा देना, लेकिन हमारा सरकार को सिर्फ इलेक्शन का चिंता है। इलेक्शन के बारे में प्रचार प्रसार करने के लिए इनको दिन रात चिंता है। गुजरात मॉडल में एक मौत के लिए कितना पैसा ऐलान किया गया है? हादसा में मरे हुए लोगों के लिए टू लाख रुपए और घायल लोगों के लिए अस्सी हजार रुपए, यानी कुल मिलाकर तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए लोगों को दिया जा देने के लिए ऐलान किए। 190 डेथ, सिर्फ तीन करोड़ अस्सी लाख। आप सोचिए, ये है गुजरात मॉडल। गुजरात मॉडल में लोगों का जान का कोई वैल्यू नहीं है। गुजरात मॉडल यानी सिर्फ ही सिर्फ, सिर्फ ही सिर्फ कैपिटल का द्वारा कैपिटल कमाना, पैसा का द्वारा पैसा कमाना। उस गुजरात मॉडल में कॉमन पीपल का जगह कहाँ है? कॉमन सिटीजन को क्या मिलता है? कॉमन सिटीजन को सिर्फ मौत ही मिलता है। फार्मर बेहाल है। एजुकेशन सिस्टम बिल्कुल महंगा हो गया है गुजरात में। हेल्थ सिस्टम गुजरात में बिजनेस बन गया है। वर्तमान सरकार गुजरात मॉडल का मतलब सिर्फ बिजनेस करना है। जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी बिना मतलब से कुछ नहीं करता था, पैसा का जरिए पैसा कमाता था। वर्तमान सरकार पैसा का जरिए पैसा कमाने के लिए कोशिश कर रहा है और सिर्फ ही सिर्फ कॉरपोरेट घराने को बेनिफिट दिलाने के लिए लोगों का जिंदगी का साथ खिलवाड़ हो रहा है। मोरबी ब्रिज ऐसा एक एग्जाम्पल है। इंजीनियर टेक्नीशियन कह चुके थे ये ब्रिज ओपन हुआ लोग मर जाएंगे, फिर भी वन डोर सिस्टम में कैसे, कौन सा परिस्थिति में, कौन सा मापदंड में, मापदंड में ओरवा ग्रुप को ये एमओ साइन किया गया, इनका जानकारी किसी का पास नहीं है। लोग जानते थे, ओरवा ग्रुप को भी पता था ये खतरनाक है। जब टू करोड़ रुपए लिया गया, उनको फ्लोर चमकाने के बजाय उनका चेन को मजबूत किए होते, उनका लोहे को मजबूत किए होते, रिप्लेस किए होते, तो आज ये दुर्घटना नहीं घटता। सबसे बड़ा हैरान का बात है, अभी तक यहां जीरो एफआईआर है।
मोदी जी उनका स्पीच में कहते हैं, मुझे दुख है, और कैमरा उनका ऊपर लगाता है, आँसू आँसू टपक रहा है, टपक तो रहा है लेकिन आँसू दिखाई नहीं दे रहा है। साथियों, जिस Democracy का राजा सिर्फ कॉरपोरेट घराना का डेवलप के लिए काम करता है, वो Democracy नहीं कहलाता। जिस Democracy में सिटीजन का जिंदगी का वैल्यू कुछ नहीं होता, वो Democracy नहीं होता। वर्तमान सरकार Democracy का मतलब ये है कॉरपोरेट घराने के आश्रय से देश को चलाना, ये समझता है। इसीलिए भारत में Democracy का वैल्यू लगभग फिनिश हो चुका है। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए।